नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के इस दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सके, जान सकें। आज दिनांक है 23 मार्च सन 2024, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। फागुन मास है, शुक्ल पक्ष है, बसंत ऋतु है, तिथि त्रयोदशी है, सुबह 7:20 तक, आगे चतुर्दशी तिथि लग जाएगी। और आज का वार है शनिवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात्रि रहेगा। योग शूल है शाम 7:33 बजे तक, उसके बाद में गंड योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ नहीं है। किसी बड़े काम को करने जा रहे थे तो आज के दिन को टाल दीजिएगा। करण गर है शाम बाद 8:39 तक, आगे वणिज करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह 6:27 का था और सूर्यास्त का समय शाम 6:39 का है। आज का राहु काल सुबह 9 से 10:30 के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई लंबी यात्रा नहीं करनी चाहिए और कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर 12:09 से 12:57 के बीच है। दिन में 4 बार दुष्ट मुहूर्त रहेंगे। हालांकि ये चारों दुष्ट मुहूर्त सुबह बहुत जल्दी निकल रहे हैं, फिर भी रोजाना इनका ध्यान रखें, सूझबूझ से इन्हें टाल दें। आज के दुष्ट मुहूर्त थे सुबह 6:27, 7:15, 7:16 और 8:04। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में, तो पहली कोशिश तो यही कि पूर्व दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य रूप से आपको पूर्व दिशा की यात्रा करनी है, तो फिर इसका छोटा सा एक परिहार करें। परिहार इस प्रकार होगा, पूर्व की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा या उड़द के दाने खाइए और 5 कदम पीछे चलिए। और जब ये पूरी प्रक्रिया आप करें तो अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें और भगवान श्री राम का नाम लें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। यात्रा बहुत अच्छी रहेगी, दिशाशूल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का कंपैरेटिवली सबसे अच्छा समय, यानी जिसमें अच्छी अच्छी कोशिशें आप करेंगे तो सफल होने के आसार बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज़्यादा रहेंगे। यह है सुबह 8 से लेकर 9 बजे तक, दोपहर 12:35 से लेकर शाम 5 बजे तक और फिर शाम 7 से 8 बजे तक। आज की चंद्र राशि दर्शकों सिंह है, यानी चंद्रमा सूर्य की राशि सिंह से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी 12 राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले आज अपनी बुद्धि और पराक्रम के लिए प्रशंसा पाएंगे। वहीं वृष राशि वालों को विवादों में शांति और समाधान मिल जाएगा। तो मिथुन राशि वालों को आज किसी पर भी अति विश्वास करने से बचना है। वहीं कर्क राशि वालों को धन लाभ होगा और किसी बड़ी सहायता से कोई ना कोई बड़ा लाभ संभव है। और सिंह राशि वालों को जीवन में उन्नति के आगे से आगे मार्ग मिलेंगे। ऐसे ही कन्या राशि वाले किसी बड़े नुकसान से बच जाएंगे, लेकिन आज का दिन रहेगा भ्रम से भरा हुआ। तुला राशि वाले आज जल्दबाजी ना करें, वित्तीय आर्थिक मामलों में बिल्कुल भी नहीं।
वृश्चिक राशि वाले करियर में पाएंगे एक अच्छी बढ़त। वहीं धनु राशि वाले धार्मिक यात्राओं में लेंगे विशेष रुचि। ऐसे ही मकर राशि वाले स्वास्थ्य लाभ करते हुए दिखेंगे तो कुंभ राशि वाले ध्यान रखें, आज पार्टनर से या जीवन साथी से विवाद न हो जाए। और मीन राशि वाले किसी आर्थिक लेन देन के मसले में विवाद का सामना कर सकते हैं। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, जीवन में परोपकार को सर्वोपरि रखें। परोपकार इस प्रकृति का भी स्वभाव है जो चहुं और व्याप्त है। परोपकार के लिए संत धरती पर आते हैं, ईश्वर और देवता समय समय पर अवतार लेते हैं। परोपकार परम पुण्य है और इस पर शास्त्र इस प्रकार कहते हैं कि पिबंती नद्य स्वमेव नाम्भः स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षा नादन्ति सस्यम खलु वारिवाहा परोपकाराय संताम विभूतये। यानी नदियां अपना पानी स्वयं नहीं पीती है, हम आपके लिए जल लाती है। वृक्ष अपने फल स्वयं नहीं खाते हैं, पशु पक्षी मनुष्यों के लिए उगते हैं। ऐसे ही बादल अपने बरसाए हुए पानी का उगाया हुआ अनाज स्वयं नहीं खाते हैं। इसी प्रकार से सत्पुरुषों का जीवन परोपकार के लिए होता है और इसी प्रकार का जीवन अगर आपका करते हैं, आप अपना जीवन यापन करते हैं, जीवन को इस दिशा में लेके जाते हैं, तो इस जन्म में यश प्राप्त होता है और परलोक में आप पुण्य लेकर जाते हैं। ये थी आज की ज्ञान चर्चा का सार। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से कर देते हैं और जिन्हें करके असफलता को बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से आप अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप आज घर में गूगल की धूप करते हुए भगवान हनुमान जी को पान और उड़द की मिठाई का भोग लगाएं, 11 पाठ बजरंग बान का करें। साथ ही शाम के वक्त 11 निर्धनों को भोजन करवा के आएं। ये अगर आप करते हैं तो आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही शुभ रहेगा, सुख शांति ईश्वरीय कृपा की अनुभूति के साथ बना रहेगा और बहुत ही अच्छा आपको पूरे वर्ष अनुभव होते रहेंगे। ऐसे दर्शकों, जिन जिन की जन्म पत्रिका में शनि पीड़ा दे रहे हैं या जिन राशियों पर ढैया चल रही हो, साढ़े साते चल रही हो, वो आज के दिन दो उपाय अवश्य करें जिससे शनि से आ रही पीड़ा शांत होने लगेगी। इसके लिए आपको आज दोपहर 1:24 से 2:31 के बीच किसी भी मंदिर या धार्मिक स्थान के दक्षिण या पश्चिम भाग में 3 वृक्ष लगाने हैं, नीम, पीपल और बरगद। इसके साथ ही शनि मंदिर के बाहर बैठे निर्धनों को आज शाम 6:30 के बाद में आलू बैंगन की सरसों के तेल में बनी सब्जी और पूड़ी का भोजन करवाएं। कम से कम 4 लोगों का भरपेट भोजन हो जाए, इस प्रकार की व्यवस्था करें। तो ये दोनों उपाय आप करेंगे, यानी वृक्षारोपण और भोजन दान, आज ही के दिन से शनि पीड़ा में शांति मिलने लगेगी। जिनको बहुत ज़्यादा समस्या हो वो 7 शनिवार तक ये काम रिपीट कर लें।
ऐसे दर्शकों जिनको आर्थिक समस्या आ रही हो या बहुत दिनों से कार्यों में रुकावट देखने को आ रही हो, वो आज दोपहर 1:30 से 2:45 के बीच जौ का आटा, बाजरे का आटा, देसी शक्कर, घी और काले तिल एक नारियल के गोले में, यानी जो सूखा गिट होता है उसमें भर के और चींटियों के बिल के पास गाड़ाएं और वहाँ कहें कि मैंने आपकी आस पूरी कर दी है, वह आप मेरी कर देना। फिर वहीं खड़े खड़े शनिदेव का ध्यान करें और ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः का 108 बार जाप करें। तुरंत प्रभाव से आपकी समस्या में कमी आने लगेगी। इसे रिपीट अवश्य करें। 7 या 11 शनिवार इस बताए हुए समय पर अगर ये काम आप कर लेंगे, आर्थिक समस्याओं से पूरी तरीके से बाहर आ जाएंगे। ऐसे ही बहुत बार यूं देखने में आता है कि लगातार अनेक प्रकार की समस्याएं घर में बनी रहती हैं। कभी किसी की तबीयत खराब हो, कभी झगड़े इत्यादि होते रहते हैं। ऐसी स्थिति में आज शाम 8:30 से 9:15 के बीच एक काले कपड़े में 125 ग्राम काले उड़द, 8 कीले, 8 काली मिर्च, एक बिजोरा नींबू, ये सब लेके एंटी क्लॉकवाइज प्रत्येक सदस्य पे से 7 बार उतारा कर लें और सामान को बहते हुए पानी में, चाहे वो पानी नाले का पानी हो, नदी का हो, नहर का हो, उसमें डाल दें और बिना बोले बिना पीछे देखे घर आएँ, स्नान कर, शुद्ध वस्त्र धारण कर 11 पाठ राम रक्षा स्त्रोत के या फिर 27 पाठ बजरंग बाण के करें। समस्या आज ही के दिन कम होने लगेगी, धीरे धीरे आप समस्याओं से बाहर आ जाएंगे। ऐसे दर्शकों आज एक छोटा सा काम करें तो रोजगार में आ रही समस्या से छुटकारा भी पा सकते हैं, आय के स्रोत भी आपके सुधर सकते हैं। इसके लिए करना यह है कि आज सुबह 10:30 से 11:30 के बीच सफ़ेद आग के पुष्प भगवान शिवजी पर अर्पित करें और लाल कनेर या गुड़हल के पुष्प माता के विग्रह पर अर्पित करें और एक मेहंदी का पौधा उसी मंदिर में कहीं गमले में लगा दें। फिर शाम को सूर्यास्त से 10 मिनट पहले मंदिर में जाकर शिव तांडव स्तोत्र के 11 पाठ कर लें और पाठ नहीं कर सकते तो सुन लें। आपकी रोजगार की समस्या आज के दिन से सुलझने लगेगी, आगे का रास्ता बनने लगेगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं। तो ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो समस्याओं से आपको बाहर ला रहे हैं और मनोकामनाएं आपकी पूरी कर रहे हैं। बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज जन्म पत्रिका ये हमारी दर्शक बबीता जी की 13 अक्टूबर 1992 का जन्म है, शाम 6:45 नारनौल। विवाह का योग कब है, इनका प्रश्न है। बबीता जी आपका मेष लग्न है, मेष ही राशि है, सप्तम भाव में 2 ग्रह विद्यमान है और इन पर शनि की दशम दृष्टि आ रही है, जिससे आपके विलंब हो रहा है। आप गुरु और शनि के जप करवा लीजिए, एक अच्छा सा पुखराज पहन लीजिए, आपका विवाह नवंबर 2024 से पहले पहले हो जाएगा। आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक प्रतीक जी की 17 मार्च सन 2003 का इनका जन्म है, दोपहर 1:41 नागौर। करियर कब तक सेट हो जाएगा, इनका प्रश्न है। देखिए प्रतीक जी आपका मिथुन लग्न है, सिंह राशि है, भाग्य शनि 12वें भाव में गए हैं, तो जन्म स्थान से दूर जाकर काम करिए। 24-25 की उम्र से आपका करियर जमने लगेगा, जो कि 30+ होने पर अच्छे से सेट भी हो जाएगा। राहु शांति और बुध के जप करवा लीजिए और एक पन्ना आप गले में पहन लीजिए, बहुत फायदा होगा आपको।
आज की तीसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक आशीष जी की, 21 अगस्त 1993 का इनका जन्म है, शाम 5:44, जयपुर। फाइनेंशियल कंडीशंस कब ठीक होगी, इनका प्रश्न है। आशीष जी, मकर लग्न है, कन्या राशि है आपकी जन्म पत्रिका में और द्वितीय यानी धन भाव में शनि है वक्री अवस्था में, भाग्य का अधिपति भी अस्त है। ऐसे में धीमे धीमे ही स्थिति सुधरा करती है। अभी आप मेहनत कीजिए, बुध के जप करवा लीजिए, एक अच्छा सा पन्ना पहन लीजिए, आपका अच्छा समय जो है वो सन 2033 के बाद आएगा, लेकिन आप ये उपाय कर लेंगे तो ये जो पीरियड है, ये टाइम है, ये अच्छे से निकल जाएगा। तो दर्शकों, यही था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।